स्वागत है आपका Mechtech ITI YouTube channel में। Mechtech ITI YouTube channel के माध्यम से हम इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के सभी ट्रेड्स, लगभग सभी ट्रेड्स के एग्जाम्स की तैयारी करवाते हैं। हम जो विषय लेकर के आए हैं वो है employability skill. Employability skill आपको पता है सभी ट्रेड्स के लिए इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है और इस सब्जेक्ट में सभी को एग्ज़ाम देना होता है और एग्ज़ाम में पास करना भी कंपलसरी होता है। तो इस employability skill के चैप्टर वाइज हम स्टडी कर रहे हैं। तो इसमें चैप्टर फर्स्ट है communication skill और communication skill के तीन वीडियोस हम ऑलरेडी ला चुके हैं। आज जो लेकर के आए हैं वीडियो का पार्ट फोर लेकर के आए हैं, जिसमें हम बीस क्वेश्चंस लेकर के आए हैं। तो उम्मीद करते हैं आप इस वीडियोस की सीरीज़ का हिस्सा बन चुके होंगे और अगर आप नहीं बने हैं, अभी भी आप वीडियो में नए हैं, तो कृपया वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और यदि आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके भी ज़रूर बताएँ कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है। और साथ ही साथ यदि आपके पास कोई सुझाव हैं तो सुझाव भी ज़रूर दें। हम इसी तरह से आपके लिए chapter wise discussion, chapter wise, topic wise discussion लाते रहेंगे और वीडियोज़ के माध्यम से आपके एग्जाम्स की तैयारी करवाते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं employability skill के topic wise important question का communication skill चैप्टर से पार्ट फोर करते हैं। Employability skill, communication skill के अगले बीस क्वेश्चन। इसके हम साठ क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं तीन अलग-अलग वीडियोस में। ये आज चौथा वीडियो है employability skill के communication skill topic का, जिसमें हम सिक्सटी वन क्वेश्चन से शुरू कर रहे हैं। तो sixty one question number sixty one आपके सामने है। The curriculum vitae, curriculum vitae should be written containing. आपको पता होना चाहिए करिकुलम वाइटे हम सीवी शॉर्ट फॉर्म में इसे सीवी कहते हैं, जो आप बच्चे, अ, सभी बच्चे आप लोग जो रेज्यूमे बनवाते हैं उसी को करिकुलम वाइटे भी कहते हैं या सीवी भी कहते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है कि CV should be written containing, CV में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। पहला ऑप्शन है फैक्ट्स, दूसरा ऑप्शन है ओपिनियंस, तीसरा ऑप्शन है फॉल्स स्टेटमेंट, चौथा ऑप्शन है नन ऑफ the above. तो इसका सही आंसर है ए फैक्ट्स। आपके सीवी में फैक्ट्स होने चाहिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what should you avoid during a group discussion. Group discussion में आपको क्या अवॉइड करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है maintain eye contact with while speaking, बोलते समय आपको आंखों से आंखें मिला करके बात करनी चाहिए। दूसरा ऑप्शन है speak clearly and sensibly, clearly आपको बोलना चाहिए और सोच समझ के बोलना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है अलाउ अदर्स टू स्पीक, दूसरों को बोलने देना चाहिए। चौथा ऑप्शन है लिसन टू अदर केयरलेसली, दूसरों को बहुत ही कैजुअली सुनना चाहिए, केयरलेस होकर के सुनना चाहिए। तो इसका सही आंसर है D, listen to other carelessly. मतलब ये जो लिसन टू अदर केयरलेसली है ये आपको अवॉइड करना चाहिए ग्रुप डिस्कशन में। आपका सवाल था ग्रुप डिस्कशन में आपको क्या अवॉइड करना चाहिए, तो आपको ये अवॉइड करना चाहिए, डी ऑप्शन।
क्वेश्चन नंबर 63 आपके सामने है, when you disagree with a person opinion you can say. जब आप किसी पर्सन के, किसी व्यक्ति के ओपिनियन से डिसएग्री करते हैं, आप उससे सहमत नहीं होते हैं, तो आपको क्या कहना चाहिए? आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है I have a different opinion about this. आपका पहला ऑप्शन है कि मेरे, मेरे पास इसके लिए कुछ अलग दू-, दूसरा ओपिनियन है, कोई डिफरेंट ओपिनियन है। दूसरा ऑप्शन है आई थिंक सो, मैं सोच सक, मैं सोचता हूँ। तीसरा ऑप्शन है येस यू आर राइट, आप सही हैं। चौथा ऑप्शन है सी यू अगेन, बाद में मिलते हैं। तो इसका सही आंसर है ए। आप उससे डायरेक्ट कह सकते हैं कि I have a different, different opinion about this. यदि आप किसी की किसी बात से सहमत नहीं हैं तो आप उससे ये कह सकते हैं कि इस, अ, टॉपिक पर मेरा एक, मेरा व्यक्तिगत विचार अलग है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, pick the best way to respond to the question shall we start the discussion. आप दिए गए ऑप्शन में से सही आंसर आपको चुनना है, सही आंसर आपको चुनना है। यदि कोई, अ, ग्रुप में या कहीं पर कोई आपसे ये कहता है कि shall we start the, shall we start the discussion, हम लोग डिस्कशन क्या स्टार्ट करें, तो आपको आंसर में क्या कहना चाहिए ये आपसे पूछा जा रहा है। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है टू कंक्लूड, दूसरा ऑप्शन है बट डोंट यू थिंक, तीसरा ऑप्शन है येस लेट्स स्टार्ट, चौथा ऑप्शन है टू सम अप। इसका सही आंसर है येस लेट्स स्टार्ट। अगर आपसे कोई कहता है कि shall we start the discussion, तो आपका आंसर होना चाहिए येस लेट्स स्टार्ट। अगला प्रश्न आपके सामने है, when you want to conclude a discussion, जब आप डिस्कशन को ख़त्म करना चाहते हैं तो आपको क्या कहना चाहिए? आपके ऑप्शंस हैं let's conclude, let's finish, let's finish, in conclusion, to sum up. इसका सही आंसर है सी, इन कंक्लूजन। अगला क्वेश्चन है question number 66, when you speak to a person you need to, जब आप किसी व्यक्ति से बात करते हैं तो आपको क्या करना चाहिए? आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है look at the person in friendly manner, आप अपने सामने वाले व्यक्ति से फ्रेंडली मैनर में देख सकते हैं उसकी तरफ। दूसरा ऑप्शन है स्टेयर द पर्सन, आप दूसरे सामने वाले पर्सन को घूरें। तीसरा ऑप्शन है look away from the person, person, अ, उस व्यक्ति के सामने वाले व्यक्ति से इधर उधर देखिए, उसकी तरफ मत देखिए। तीसरा, चौथा ऑप्शन है लुक एट द फ्लोर, आप फ्लोर की तरफ देखिए। तो इसका सही आंसर है A, look at the person in friendly manner. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, when a person disagree with your opinion we should, जब आप, जब कोई व्यक्ति आपके ओपिनियन से डिसएग्री करता है तो उस क्या करना चाहिए? पहला ऑप्शन है आर्ग्यू स्ट्रांगली, आप अपने पॉइंट को बहुत स्ट्रांगली रखें, आर्ग्यूमेंट करें। दूसरा ऑप्शन है fight with the person, person से लड़ाई कर लें। तीसरा ऑप्शन है लिसन टू हिज और हर व्यू, उसकी बात को भी सुनिए। चौथा ऑप्शन है कीप क्वाइट। इसका सही आंसर है लिसन टू हिज और हर व्यू, उसके व्यू को आप सुनिए। क्वेश्चन नंबर 68 है आपके सामने, pick the apt phrase you, uh, should use when somebody ask you can you tell me about, uh, this. आप इसमें से दिए गए ऑप्शन में से सही ऑप्शन चुनना है आपको। आपको बताना है कि यदि आपसे कोई व्यक्ति पूछता है कि can you tell me more about this, जब आपसे कोई व्यक्ति ये कहता है तो आपको इसमें से सही आंसर चुनना है कि आपको रिप्लाई कैसे करना है। तो आपका पहला आंसर होना चाहिए यू आर मोस्ट वेलकम, आप ये कह सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है थैंक्स अ लॉट, तीसरा ऑप्शन है ऑफकोर्स, चौथा ऑप्शन है रियली। तो यहाँ पर आप कहेंगे ऑफकोर्स।
क्वेश्चन नंबर 69 है आपके सामने, when members get diverted and speak different ideas not related to a given topic what would you do. जब ग्रुप डिस्कशन आप कर रहे हैं और उस ग्रुप डिस्कशन में मेंबर्स topic को डाइवर्ट कर देते हैं और डिफरेंट आइडियाज़ बोलने लग जाते हैं, तो आपको वहाँ पर क्या करना है? तो पहला ऑप्शन है tell them that they do not know the rules of discussion. आप उनको बताइए कि आप डिस्कशन के रूल्स नहीं जानते हैं। दूसरा ऑप्शन है you keep talking only about the topic, आप केवल topic के बारे में बात करते रहिए। तीसरा ऑप्शन है alert them and bring them back on the track, आप उनको, आप उनको अलर्ट कर दीजिए कि आप topic से भटक रहे हैं और topic में ही रहिए, आप ये, ये बात कह करके अलर्ट कर सकते हैं उन्हें। चौथा ऑप्शन है लीव द डिस्कशन, डिस्कशन को आप छोड़ सकते हैं। तो इसका सही आंसर है सी, आप उन्हें अलर्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर 70 है आपके सामने, what can be done to avoid repeating the ideas that others have already told. ऐसा क्या किया जाए जिससे उस आइडिया को, जो आइडिया ऑलरेडी किसी व्यक्ति ने दे दिया है, उसको बार-बार रिपीट ना हो। ऐसा क्या हमें करना चाहिए कि वो आइडिया बार-बार रिपीट ना हो, दिया गया आइडिया रिपीट ना हो। तो आपके ऑप्शंस हैं, we should express our idea even if it is the same, हमें अपना आइडिया तब भी एक्सप्रेस करना चाहिए जब वो सेम हो। दूसरा ऑप्शन है we should listen carefully to avoid repetition, हमें केयरफुली सुनना चाहिए जिससे रिपीटिशन को अवॉइड किया जा सके। दो, तीसरा ऑप्शन है we should apologise for repetition, repetition अगर हो रहा है तो उसमें हम माफ़ी मांग सकते हैं। चौथा ऑप्शन है वी कैन लिसन रैंडमली, हम रैंडमली सुने। इसका सही आंसर है we should listen carefully to avoid repetition. Number 71 है आपके सामने, what is the first step in learning a language. Language को पढ़ने का पहला स्टेप क्या है? पहला ऑप्शन है दैट्स ट्रू, दूसरा ऑप्शन है कैन यू प्लीज़ क्लैरिफाई, तीसरा ऑप्शन है ओ आई सी, चौथा ऑप्शन है thank you for your help. तो इसका सही आंसर है कैन यू प्लीज़ क्लैरिफाई। अगला क्वेश्चन है question number 72, you apply for an apprenticeship to your dream company but you receive a rejection mail, how will you handle the situation. आपने अपनी ड्रीम कंपनी में, जिस कंपनी में आप काम करना चाहते हैं, उस कंपनी में अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई किया था, पर कंपनी ने उसे रिजेक्ट कर दिया मेल के माध्यम से। आप उस सिचुएशन में कैसे हैंडल करेंगे? आपका पहला ऑप्शन है यू गेट डिप्रेस, आप डिप्रेस हो जाएंगे। दूसरा ऑप्शन है यू फील वर्थलेस, आप अपने आप को बिल्कुल निराश हो जाएंगे। तीसरा ऑप्शन है you can you thank them and move on, आप उन्हें थैंक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। चौथा ऑप्शन है you send them an angry mail, गुस्से में आप उनको मेल करेंगे। इसका सही आंसर है सी, आप उनको थैंक करेंगे। जब आपको मेल में रिजेक्शन लेटर भी मिलता है तब भी आपको थैंकफुल होना चाहिए, आपको कहना चाहिए you thank you very much और मूव ऑन कर देना चाहिए, अगले प्रोजेक्ट की तरफ ध्यान देना चाहिए। नंबर 73 है आपके सामने, you submit your resume for an interview for a job A, you don't get the job but they ask if you want to be considered for job B.
तो आपको क्या रिप्लाई करना है, कैसे आपको रिस्पॉन्ड करना है? तो आपके क्वेश्चन ये है कि आपने किसी पर्टिकुलर कंपनी में किसी एक्स जॉब के लिए, ए जॉब के लिए आपने अप्लाई किया है, पर कंपनी वालों ने आपके, आपको ए जॉब के बजाय बी जॉब में कंसीडर किया है, तो अब आप क्या करेंगे? आपका पहला ऑप्शन है you say yes I would love to, totally pretending to be excited. आप येस कहेंगे और बिल्कुल ऐसा दिखाने की कोशिश करेंगे कि हाँ आप बहुत एक्साइटेड हैं बी जॉब करने के लिए। दूसरा ऑप्शन है यू से नो थैंक्स, आप कह देंगे नहीं नहीं मैं नहीं करूँगा, आप थैंक यू बोल करके निकल जाएंगे। तीसरा ऑप्शन है you say yes but don't hold much hope, आप येस कहेंगे लेकिन आप कोई उम्मीद नहीं रखेंगे। चौथा ऑप्शन है you accept it and try to learn job B. आप ऑप्शन को, उनके दिए गए ऑप्शन को या जॉब ऑफर को, जॉब बी ऑफर को आप एक्सेप्ट कर लेंगे और कोशिश करेंगे कि जॉब बी को भी आप सीखें और उसमें भी महारत हासिल करें। तो इसका सही आंसर है D, you accept it and try to learn job B. अगला क्वेश्चन आपके सामने है question number 74, when you fail in exam you had prepared well you, अगर आप किसी एग्जाम के लिए बहुत अच्छी प्रिपरेशन करते हैं और उसमें फेल हो जाते हैं तब आप क्या फील करेंगे? पहला ऑप्शन है फील यू आर अनलकी, आप ऐसा फील करेंगे कि आप अनलकी हैं। दूसरा ऑप्शन है एनालाइज व्हाट वेंट रॉन्ग, आप एनालाइज करेंगे कि ऐसा क्या गलत हुआ जबकि आपने तैयारी तो पूरी कर रखी थी। तीसरा ऑप्शन है lock yourself in room, आप अपने आप को कमरे में बंद कर लेंगे। चौथा ऑप्शन है you complain to your friends, अपने दोस्तों से उसके लिए शिकायत करेंगे। इसका सही आंसर बी है, आप ये एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि ऐसी क्या कमी रह गई, क्या गलती रह गई। अगला क्वेश्चन आपके सामने है question number 75, a famous company has made an open call for hiring freshers, what will you do? एक बड़ी कंपनी ने, एक फेमस कंपनी ने फ्रेशर्स को हायर करने के लिए एक ओपन कॉल दिया है, आप क्या करेंगे? आपका पहला ऑप्शन है think you will not make it anyway, आप सोचेंगे कि आप ये नहीं कर पाएंगे। दूसरा ऑप्शन है prepare a good resume, resume and apply, आप एक अच्छा रेज्यूमे तैयार करेंगे और अप्लाई करेंगे। तीसरा ऑप्शन है फियर रिजेक्शन, आपके अंदर रिजेक्ट होने का डर होगा। चौथा ऑप्शन है tell everyone that you are applying, आप सबसे बताएंगे कि आप अप्लाई कर रहे हैं। तो इसका सही आंसर होगा बी, आप एक अच्छा रेज्यूमे तैयार करेंगे और अप्लाई करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है question number 76, when someone ask how much you value yourself your answer will be. जब कोई व्यक्ति आपसे कहता है कि आप अपनी क्या वैल्यू रखते हैं, आप अपनी क्या वैल्यू, अपने आप को क्या वैल्यू करते हैं, तो आपका पहला ऑप्शन है I don't know, आप कहेंगे मैं नहीं जानता। दूसरा ऑप्शन है I am not valuable, आप कहेंगे कि मैं वैल्यूएबल नहीं हूँ। तीसरा ऑप्शन है I value myself a lot, मैं अपनी आप की वैल्यू बहुत ज़्यादा रखता हूँ। तो चौथा ऑप्शन है नन ऑफ द अबव, तो इसका सही आंसर है C, I value myself a lot. अगला क्वेश्चन है question number 77, when other says hurtful things about us we should, अगर कोई व्यक्ति, अगर, अगर दूसरे लोग हमारे बारे में कुछ हर्टफुल बातें कहते हैं तो हमें क्या करना चाहिए? आपका पहला ऑप्शन है value their words and believe it, उनके शब्दों पर ध्यान देना चाहिए और उस पर विश्वास करना चाहिए। तीस-, दूसरा ऑप्शन है ignore such ideas and believe in our self, ऐसे आइडियाज़ को इग्नोर कर देना चाहिए और अपने अंदर भरोसा रखना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है टॉक हर्टफुल, आप उनसे हर्टफुल थिंग्स के बारे में बात करें, talk hurtful things about them. चौथा ऑप्शन है behave according to their words, उनके वर्ड्स की तरफ बिहेव करना है। दूसरा ऑप्शन इसका सही है इग्नोर सच वर्ड्स। यदि आपको कोई व्यक्ति वर्थलेस कहता है, आपको कहता है कि आप, आपकी कोई वैल्यू नहीं है, तो इस तरह के शब्दों को आप इग्नोर करना चाहिए और अपने, अपने अंदर भरोसा रखना चाहिए, अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 78 आपके सामने है, if you are unable to continue your studies in school और कॉलेज, अगर आप अपनी स्कूल और कॉलेज की स्टडीज़ कंटिन्यू कर पाने में समर्थवान नहीं हैं या समर्थ नहीं हैं तो आप क्या करेंगे? पहला ऑप्शन है you can learn from experience, आप अपने अनुभव से पढ़ाई, अनुभव से लर्न करेंगे, सोचें। अगला क्वेश्चन है यू बिकम इलिटरेट, आप इलिटरेट रह जाएंगे, अनपढ़ रह जाएंगे। तीसरा ऑप्शन है you can not achieve anything, आप कुछ भी ज़िंदगी में अचीव नहीं कर पाएंगे। चौथा ऑप्शन है you have to depend on others forever, आप दूसरों पर हमेशा के लिए डिपेंड हो जाएंगे। इसका सही आंसर है ए, अगर आप पढ़ नहीं पाएंगे तो आप अपने अनुभव से लर्न करेंगे, अपने अनुभव से सीखेंगे। नंबर 79 आपके सामने, how do successful people, successful people handle failure. Successful people जो स-, सफल लोग होते हैं, सफल लोग अपने फेलियर को कैसे हैंडल करते हैं? तो पहला ऑप्शन है they learn from their mistake, they get demotivated. पहला ऑप्शन है they learn from their mistake, अपनी गलतियों से सीखते हैं। दूसरा ऑप्शन है दे गेट डिमोटिवेटेड, वो डीमे-, डिमोटिवेट हो जाते हैं। तीसरा ऑप्शन है दे ब्लेम अदर्स, दूसरों पर ब्लेम करते हैं। चौथा ऑप्शन है they give up and their admissions, अपने एम्बिशंस को वो गिव अप कर देते हैं, छोड़ देते हैं। इसका सही आंसर है they learn from their mistake. तो कभी भी अपने मिस्टेक्स या, अ, अपने फेलियर्स की वजह से अपने आप को डिमोटिवेट नहीं होना चाहिए। हमेशा आपको अपने फेलियर से सीखना चाहिए, क्योंकि, अ, किसी ने एक बहुत अच्छी कहावत कही है कि failure is a stepping stone to success. जो फेलियर होता है, असफलता सह सफलता की पहली सीढ़ी है। तो इसलिए हमेशा यहाँ पर भी और इस क्वेश्चन के आंसर में भी आप देखेंगे कि they learn from their mistake, और आपको भी हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अपनी फेलियर से, अपनी गलतियों से सीखना चाहिए और सीख करके आगे बढ़ना चाहिए। आज की क्लास employability skill के topic communication skill का अंतिम प्रश्न आपके सामने आ चुका है। प्रश्न नंबर 80 आपके सामने है। Question number 80, identify the short term goal from the following. दिए गए चार ऑप्शन में से अपना short term, short term goal आपको इसमें सेलेक्ट करना है। पहला ऑप्शन है मेंटेनिंग गुड, गुड हेल्थ, अच्छी हेल्थ मेंटेन करना। दूसरा ऑप्शन है लीडिंग अ हैप्पी लाइफ, एक हैप्पी लाइफ जीने के लिए, अ, आगे बढ़ना है। तीसरा ऑप्शन है बीइंग हेल्पफुल, हमेशा आपको हेल्पफुल रहना है। चौथा ऑप्शन है learning to to drive a car, car सीखना है। तो अब आप यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे कि यहाँ पर पूछ क्या रहा है। तो एक्चुअली यहाँ पर आपसे पूछ रहा है शॉर्ट टर्म गोल के बारे में। जैसे, अ, आपके लाइफ में जो गोल सेटअप आप करते हैं तो वो शॉर्ट टर्म हो सकते हैं, लॉन्ग टर्म हो सकते हैं। तो मेंटेनिंग अ गुड हेल्थ, अच्छी हेल्थ मेंटेन करना एक लॉन्ग टर्म गोल है। आपको हमेशा के लिए हेल्थ तो हमेशा के लिए मेंटेन करना होता है।
दूसरा option leading a happy life, एक सक्सेसफुल और खुश ज़िंदगी जीने के लिए जो है आप गोल अगर सेट करते हैं तो ये भी लाइफ टाइम गोल होता है। तीसरा ऑप्शन है बीइंग हेल्पफुल, हमेशा दूसरों की हेल्प करना भी जो है आपका लाइफ टाइम गोल है। Learning a drive, learning to drive a car, car सीखना ये लाइफ टाइम गोल नहीं होता क्योंकि ये छोटे टर्म का, छोटे समय के लिए होता है, तो छोटे समय में, कम समय में इसे आप सीख लेते हैं। तो आपका शॉर्ट टर्म गोल जो है इन दिए गए ऑप्शंस में से डी है learning learning to drive a car, car सीखना जो है आपका शॉर्ट टर्म गोल हो सकता है। तो ये थे आज की क्लास के 20 क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं कि आपको ये 20 क्वेश्चन हेल्पफुल लगे होंगे। यदि आपको ये 20 क्वेश्चन हेल्पफुल लग रहे हैं और हमारी ये सीरीज़ अच्छी लग रही है, अगर अगर हमारी ये employability skill की जो हम चैप्टर वाइज डेली वीडियोस लेकर के आते हैं अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो कृपया वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके सब्सक्रिप्शन की वजह से तथा आपके वीडियो लाइक करने की वजह से हम मोटिवेट होते हैं और हम इसी तरह के और वीडियोस लाते रहेंगे जो आपको एग्जाम में हेल्पफुल हो। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।